हेलो दोस्तों, पाइथन वीडियो सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे हम pip पैकेज कमांड का यूज करके हम PyCharm में कैसे कोई भी पाइथन लाइब्रेरी को install कर सकते हैं। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि पिप, आ, pip install कमांड का हमने यूज करके नई लाइब्रेरी install किया था, राइट। और उसके बाद हमने देखा कि आईडीएलई में कैसे हम उसे यूज करेंगे। लेकिन अब की बार हमें install करना है Python package PyCharm में, राइट। ये ऑफिशियल वेबसाइट है PyPI dot O R G, that is called Python package index. तो इसके वाले एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हो, Python पैकेज इंडेक्स और PyPI is a repository of software for the Python programming language. PyPI helps you to find and install software developed and shared by the Python community. Package authors use PyPI to distribute their software. क्या होता है कि पाइथन कम्युनिटी में जितने भी लोग हैं, पाइथन कम्युनिटी है, वो क्या करते हैं, पाइथन लाइब्रेरी डेवलप करते हैं या पाइथन पैकेज डेवलप करते हैं और इस वेबसाइट पर जो कि अब एज ए रिपोजिटरी काम करता हूँ वहाँ अपलोड कर देते हैं। और हम जावा डेवलपर क्या करते हैं, इस यहाँ से पिप कमांड के थ्रू अपने कंप्यूटर में वो लाइब्रेरी को install करते हैं, फिर यूज करते हैं, राइट। लेकिन अपने कमांड प्रॉम्प्ट लाइन से हम कैसे install करेंगे ऑलरेडी हमने पिछली वीडियो में देखा था। इस वीडियो में देखेंगे PyCharm में कैसे हम कोई भी लाइब्रेरी को install करते हैं। आप यहाँ डिटेल दे सकते हो कि अभी दो सौ नब्बे हज़ार ऑलमोस्ट प्रोजेक्ट यहाँ अपलोड हो चुके हैं। यहाँ ऑलमोस्ट टू मिलियन से ज़्यादा रिलीजेज हो चुके हैं और ऑलमोस्ट फोर मिलियंस के करीब यहाँ फाइल्स है और ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट चार सौ पचासी, ठीक है ना, हज़ार के करीब में यूजर्स हैं इसके, राइट। तो इतना वैल्यूएबल वेबसाइट है, राइट। तो इस वेबसाइट के बारे में तो हमने बता दिया। अब PyCharm में मुझे एक पाइथन लाइब्रेरी install करना है तो कैसे करूँगा, राइट। तो आपको जाना है फाइल्स, फाइल में, फाइल मेनू में जाना है और यहाँ से आपको जाना है सेटिंग्स में, राइट। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ आपके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हो सकते हैं, राइट। आपको उस प्रोजेक्ट में जाना है जिसमें लाइब्रेरी install करना है। तो मेरे पास एक ही एक ही प्रोजेक्ट है, my project, तो इसको एक्सपेंड करूँगा। इसमें पाइथन इंटरप्रेटर सेक्शन है, उसमें जाना है आपको और प्लस साइन है, इस पर install करना है, कोई भी पैकेज को install करना है उसके लिए। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि ऑलरेडी प्री एग्जिस्टिंग पैकेज है, यहाँ लिस्ट आउट हो जाएगा आपका। ये पैकेज नेम, ये कॉलम, ये वर्जन और ये लेटेस्ट वर्जन शो कर रहा है, राइट। यदि आपने पहले से पैकेज install कर रहा है उसका लेटेस्ट वर्जन है तो उसे आप अपडेट भी कर सकते हैं, राइट। अलग अलग बटन्स हैं यहाँ पे, जैसे यहाँ प्लस बटन दिया गया है कोई पैकेज को install करने के लिए, माइनस है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग पैकेज है उसको uninstall करना है तो उस पैकेज को आपको सेलेक्ट करना है, माइनस साइन पे क्लिक करना है, uninstall हो जाएगा। और थर्ड है कि जिस पैकेज को आपको अपडेट करना है उसके लिए, तो मुझे एक पैकेज install करना है, new package. I am going to install something is called NumPy, right, which is very famous library to deal with the Python array. तो यहाँ मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पैकेज सॉरी मैनेज रिपोजिटरी में जाएंगे तो ये पाई पाई का लिंक दिखा रहा है, राइट। पाई पाई का लिंक दिखा रहा है, इसको कॉपी करके यहाँ जाएंगे ब्राउजर पे, यहाँ आप ये करोगे तो ये दिखा देगा, राइट, ये लाइब्रेरी है पाई पाई। और यहाँ जाके भी कोई भी लाइब्रेरी आप सर्च कर सकते हो, जैसे मैं नम पाई सर्च कर रहा हूँ तो नम पाई लाइब्रेरी मुझे मिला। यहाँ क्लिक करूँगा तो ये जो कमांड है इससे आप क्या कर सकते हैं, इसका यूज करके कमांड लाइन प्रॉम्प्ट से आप नम पाई को install कर सकते हो। लेकिन मुझे अभी install करना है आ, अपने PyCharm में, राइट। तो मैंने इस लाइब्रेरी को सेलेक्ट किया, फिर मैं क्लिक करता हूँ install package पे। कुछ सेकेंड्स में ही मैसेज आ जाएंगे कि आ, जो पैकेज है NumPy install successfully, you can see over here package NumPy install successfully. तो पैकेज install हो चुका है। अब हम इसे क्लोज करते हैं, ओके पे क्लिक करते हैं। अब हम इस लाइब्रेरी को यूज कर सकते हैं। तो मैं करूँगा इंपोर्ट नमपाई। यदि आप install करने से पहले इसे इंपोर्ट नमपाई लिखेंगे तो यहाँ पे कंपाइलेशन एरर देगा आपको, राइट। लेट्स से कि छोटा सा प्रोग्राम देख लेते हैं हम, बहुत कॉम्प्लेक्स कोड नहीं लिखना है, छोटा सा कोड लिखना है ताकि मेक श्योर कि जो पैकेज हमने install कर रखा है वो सही सही काम कर रहा है। एक एरे क्रिएट कर रहा हूँ मैं नमपाई का यूज करके, नमपाई डॉट एरे, एरे एक इसमें फंक्शन है उसका हम यूज करेंगे। इसमें एरे में जितने भी एलिमेंट्स है इंटीजर एरे मैं क्रिएट कर रहा हूँ। वैसे तो किसी टाइप का एरे आप क्रिएट कर सकते हो, लेकिन just to save some time just I am creating integer array और जस्ट इस इंटीजर एरे को मैं प्रिंट करना चाह रहा हूँ। Right clicking, you have to right click on this file and click on run test, और ये देखो एरे प्रिंट हो गया, राइट। अब बात यह है कि जो पैकेज हमने install कर लिया है उसे uninstall करना हो तो फिर से आपको क्या करना होगा, फाइल में जाना होगा, सेटिंग्स में जाना होगा और ऑफ कोर्स अपने प्रोजेक्ट के अंदर जो इंटर Python इंटरप्रेटर उसमें जाना है। और हमने नमपाई install किया था, अब इसे uninstall कर लेता हूँ, राइट। तो माइनस पे क्लिक करना होगा uninstall के लिए। माइनस पे जैसे क्लिक करूँगा तो कुछ ही देर में आ जाएगा एक message, package NumPy successfully uninstall. Okay पे क्लिक करना है और यहाँ जैसे uninstall करेंगे तो यहाँ कंपाइलेशन एरर दिखाएगा क्योंकि ये पैकेज अब अवेलेबल नहीं है हमारे PyCharm में, that's why it is showing an error, right. तो वीडियो यहाँ तक था, आशा है कि आपको पसंद आया होगा। अब मैंने आपको एग्जांपल दिखाया नमपाई पैकेज कैसे install करना है। कल को आपको फ्लास्क, जो कि बहुत अच्छा एक फ्रेमवर्क है Python में वेब बेस्ड एप्लीकेशन क्रिएट करने का, वो क्रिएट वो भी install करना होगा तो यही तरीका फ्लास्क है, बहुत सारे लाइब्रेरी, पैंडाज हैं, बहुत सारे लाइब्रेरीज हैं जो इसी तरह से आप install कर सकते हो। दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और ज़्यादातर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि KK HindiGyan यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इस तरह का टेक्निकल वीडियो मैं कंटिन्यूस बेसिस पे बनाता रहता हूँ, आपका नॉलेज काफ़ी इंप्रूव होगा इस चैनल को सब्सक्राइब करने से या इस तरह के वीडियो रेगुलर देखने से। Thank you so much.